इंडिया में जब पिए लेक्ट्रिक वेकली की बात हो रही हो ना, तो दो बैटरी सबसे पहले आती है, पहले है लीठियमाइन बैटरी और दूसरी है लेडेसिंट बैटरी पर अगर मैं क्या कहूं, एक एलेक्ट्रिक कार है जो दोनों बैटरी को न इस्तेमाल करकर फिर भी इस बैटरी को बना कर दिखाया है दोस्तों यह बैटरी में किसी प्रकार की चार्जिंग जरूत नहीं पड़ती है और यह बीना चार्ज किया आपको 2000 से किलोमीटर तक का रेंज दे देती है या फिर उससे व्यदी के रेंज देती है इस टैप की बैटरी में कोई भी नॉन फ यह बैटरी के मामले मक्ति है क्या हम इसे चार्ज करने हिए पाएंगे क्या हम इसे एक बर लगाएंगे 2000 किलोमेटर चलेगी उसका हम क्या करेंगे दोस्तों यह टेकनोलोजी जिस करती है सवाप एबल बैटरीज वाली जैसे कि आपका जिम बाय बैटरीय है ऐलमिधे में य हीगी यह सबसे बइब रह्त होती है सबसे पहले अगर इंडिया में हमें serious लानी है तो वायगे ऐसोले किट के अब लगबंग तीन लाग रुपेस लएकर चार लाग रुपे के बीच में इसकी इन्वेस्ट में जरूर करनी चाहिए मुझे लगता है और अगर बात करें लीटियम और लेड एसिट की कंपेरिजन में यह बैटरी बहुत ही ज़्यादा हलकी है और इसकी स्वेफेबल चार्जेस मात रतीज से चार एर पढ़ने वाले हैं इंडिया में एलमुनियम की बात कर लिए यह यह बहुत ज़्यादा कम है आप जानते ही होंगे तो इसलिए जो एलमुनियम बैटरी एक बैटर चाहस बनता है इंडिया के लिए तो इंडिया को भी से काम करना चाहिए और यह बहुत अच्छा विकल्फ हो सकता है फ्यूचर के लिए यह पेट्रोल डीजल कितन लेकिन कुछ तो हमें करना पड़ेगा अपने देश को सच करने के लिए तो आज की वीडियो के लिए इतना आइफ वीडियो पस्क्राइब कीजिए और इस नौलेज को हर जगा फैला दीचे